नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट अपडेट टीम में आप सबका फिर से दिल से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों rakesh jhunjhunwala जी ने इस दिवाली पे हमें क्या संदेश दिया है। यदि आप एक स्मार्ट इन्वेस्टर बनना चाहते हैं तो ये वीडियो स्पेशल आपके लिए ही है दोस्तों। हम सब जानते हैं दोस्तों कि इंडिया के सबसे बड़े स्टॉक मार्केट का सबसे बड़ा यदि कोई शख्स है तो वो है राकेश झुनझुनवाला। लोग उसे बिग बुल के नाम से भी जानते हैं। इंडिया के सभी इन्वेस्टरों के लिए राकेश झुनझुनवाला जी का ये diwali sandesh मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। वीडियो काफ़ी ही इन्फॉर्मेटिव है दोस्तों, तो बने रहिए पूरे वीडियो में। और इससे पहले यदि आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब अवश्य कर देना, क्योंकि ये आपके ब्रदर का ही तो चैनल है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं एक बात आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। राकेश झुनझुनवाला जी ने अपना सफ़र दोस्तों ओनली फाइव थाउजेंड से ही शुरू किया था और दो साल में ही दोस्तों उनकी नेटवर्थ हो गई फिफ्टी लाख। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, दो साल में ही राकेश झुनझुनवाला ने अपनी फाइव थाउजेंड अमाउंट को बदल दिया फिफ्टी लाख में। और देखते देखते जैसे साल बदलते गए वैसे ही उसकी नेटवर्थ दो गुनी चार गुनी होती गई और आज इंडिया के सबसे बड़े इन्वेस्टर के नाम पे वो जाने जाते हैं। तो आज उन्होंने कुछ हमें टिप्स दी है, इसके बारे में हम अब बात करेंगे। सबसे बड़ी पहली टिप्स दोस्तों उन्होंने बताई है कि यदि आप स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो खुद पहले रिसर्च करें और बाद में निवेश करें। किसी की भी टिप्स से बच के रहे और खुद का रिसर्च करके उस हिसाब से दोस्तों इन्वेस्ट करें। ये थी उसकी पहली टिप्स। दूसरी टिप्स में वो बताते हैं कि यदि आप शेयर बाजार में पैसा लगाने की सोच रहे हो तो पहले ये तय करें कि आप निवेश करना चाहते हैं या सिर्फ ट्रेडिंग करना चाहते हैं। दोस्तों आप दोनों करना चाहते हैं तो उन्होंने बताया कि आप अपना ट्रेडिंग अकाउंट अलग-अलग रखें, एक में ओनली ट्रेडिंग करना और दूसरे में ओनली निवेश करना, ये सबसे बड़ा उसका राज है। तीसरी टिप्स वो बताते हैं कि आप जिस स्टॉक में पैसा लगाना चाहते हैं उस कंपनी के बारे में आप अवश्य थोड़ा रिसर्च करें, उसकी फाइनेंशियल और प्रॉफिट को अवश्य देखें। हर एक कंपनी की बैलेंस शीट को आप डेफिनेटली चेक करें। आगे की टिप्स में वो बताते ही दोस्तों कि आप यदि स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो प्लीज़ रिस्क लेना सीखें। यदि आप रिस्क नहीं लेंगे तो आप स्टॉक मार्केट में कभी भी सक्सेस नहीं हो पाएंगे।
राकेश जी के मत के अनुसार दोस्तों, रिस्क लेने से कभी-कभी गलती हो जाती है और अपनी गलतियों से सीखना सीखे दोस्तों। एक गलती दोबारा मत कीजिए, ये उसका सबसे बड़ा राज है। और फिफ्थ टिप्स उन्होंने बताई है वो काफ़ी ही इन्फॉर्मेटिव है दोस्तों। उन्होंने बताया है कि आप यदि स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं तो प्लीज़ अपने फैमिली मेंबर को ये बात ज़रूर बताएं। उन्होंने बताया है कि आने वाले वक्त में क्या हो सकता है एक किसी को पता नहीं, हो न हो कुछ गलत हो जाए तो आपका इन्वेस्ट किया हुआ हर एक पैसा आपकी फैमिली को ज़रूर मिले। इसीलिए आप अपने डीमैट अकाउंट के साथ अपना नॉमिनेशन कंप्लीट करके रखें। तो ये था दोस्तों राकेश जी का ये diwali sandesh। वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने ब्रदर को एक लाइक करके सब्सक्राइब अवश्य कर देना। Thank you so much.